Hello everyone, welcome to GlamUp. मैं हूँ रूपा और आज मैं आ गई हूँ Kesh King anti hair fall shampoo का रिव्यू करने के लिए। हेयर फॉल एक ऐसा कॉमन प्रॉब्लम है जो हर किसी के पास है और हर सीजन में रहते हैं और इसके लिए हम लोग हर टाइम एक इजी सोल्यूशन ढूंढती रहती हूँ। तो इजी सोल्यूशन क्या है? shampoo हम लोग तो हर दिन करती हूँ, तो चलिए देख लेते हैं आज का प्रोडक्ट। आज का प्रोडक्ट है Kesh King anti hair fall shampoo. देख लीजिए, ये है दो सौ एम एल का एक बोतल और इसका प्राइस है बस वन ट्वेंटी रुपीज। मार्केट में तो बहुत सारा anti hair fall product available है, लेकिन इतना ज़्यादा चीपेस्ट रेट में शायद kesh king ही अवेलेबल है। और साथ ही साथ ये है प्लास्टिक का कंटेनर। कंटेनर का कलर भी बहुत सुंदर है। ये फ्लिप टॉप पैक में आते हैं तो पूरा का पूरा ट्रैवल फ्रेंडली है। ट्रैवल करने का टाइम लीकेज होने का चांसेस एकदम भी नहीं है। और kesh king तो एक कॉमन नाम है ही एंटी हेयर फॉल के लिए और ये shampoo भी बहुत ज़्यादा फेमस है क्योंकि इसका मेन इंग्रेडिएंट्स है aloe vera and twenty one ayurvedic herbs, जो आपके हेयर को रखेगी पूरा के पूरा सिल्की, शाइनी एंड स्ट्रॉन्ग और आपके हेयर को स्मूथ भी रखेगी, हेयर को मैनेजेबल भी रखेगी, क्योंकि ये भी बहुत ज़रूरी है। जैसे देखिए ऊपर में क्लेम किया है आयुर्वेदिक हेयर फॉल एक्सपर्ट। हाँ, सच में up to eighty percent less hair fall. अगर आप लोगों के पास एकदम भी टाइम नहीं है तो Kesh King anti hair fall shampoo को ही बस यूज कीजिए, आपके hair fall up to eighty percent तक कम हो जाएगी। और इसका बेस्ट रिजल्ट के लिए साथ में यूज कीजिए kesh king हेयर ऑयल, उससे ना और भी ज्यादा बेनिफिट मिल जाते हैं। अगर हेयर में डैंड्रफ जैसे प्रॉब्लम है तो भी आप लोग यूज कर सकते हो Kesh King anti hair fall shampoo, क्योंकि देख लीजिए ऊपर में क्लेम किया है स्कैल्प एंड हेयर मेडिसिन। ये shampoo आपके स्कैल्प को रखेगी पूरा का पूरा क्लीन एंड साथ ही साथ फ्रेश एंड आपके हेयर को बना देगी स्ट्रॉन्ग, जो सबसे बड़ा बेनिफिट है। अगर आपके हेयर का रूट रहेगी स्ट्रॉन्ग, साथ ही साथ स्कैल्प रहेगी पूरा का पूरा क्लीन एंड फ्रेश, तो हेयर फॉल का प्रॉब्लम ऐसे ही कम हो जाते हैं। और ऊपर में क्लेम किया है shampoo medium with twenty one herbs delivers up to eighty percent less hair fall, silky shiny smooth hair, healthy nourished scalp. हाँ, ये सारे बेनिफिट्स तो मैंने बता ही दिया। और एक क्वेश्चन आ जाते हैं कि shampoo हर दिन करना सही है या नहीं। हाँ, ये kesh king shampoo को आप लोग हर दिन अप्लाई कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आपके हेयर टाइप जैसी भी हो आप kesh king shampoo को यूज कर सकते हो। और shampoo करने का तरीका तो मैं हर बार बोलती हूँ कि डायरेक्ट हेयर में अप्लाई मत कीजिए। फर्स्ट में मग में थोड़ा सा पानी ले लीजिए, उसके अंदर shampoo ऐड कीजिए, फोम क्रिएट कीजिए, उससे आपके हेयर को वॉश कीजिए। और shampoo को क्लीन करना भी बहुत ज़रूरी है, बहुत टाइम लेके अच्छे से shampoo को क्लीन कीजिए। अगर हेयर रहेगी क्लीन, प्रॉब्लम फ्री, तो देखिए ऐसे ही बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। हर दिन अभी shampoo करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बाहर में धूल मिट्टी पोल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो इस हिसाब से हर दिन shampoo कीजिए, हेयर को क्लीन रखिए।
तो हेयर फॉल कम हो जाएगी। और बहुत सारे फ्रेंड मेरे को क्वेश्चन करते हैं कि एक इजी तरीका बताइए ना जिससे हेयर फॉल कंट्रोल हो सकते हैं। बहुत सारे फ्रेंड का ये क्वेश्चन रहते हैं कि ये product boys and girls both use कर सकते हैं या नहीं। हाँ, ये product boys and girls both use कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इजी सोल्यूशन, हाँ, Kesh King anti hair fall shampoo ये सच में एक इजी सोल्यूशन है हेयर फॉल कंट्रोल करने के लिए। kesh king shampoo है एक ayurvedic shampoo, तो ये आपके हेयर के लिए एकदम भी हार्मफुल नहीं है। और साथ ही साथ एक बात मैं बताना चाहती हूँ, बहुत सारे लोग हेयर ऑयलिंग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, लेकिन हेयर ऑयलिंग के बाद shampoo करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाती है। लेकिन kesh king shampoo से एक बार में ही आपके हेयर पूरा के पूरा क्लीन हो जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं है आपके हेयर हो जाएगी ड्राई डल डैमेज। अगर आपके हेयर ड्राई डल डैमेज है तो ज़रूर Kesh King anti hair fall shampoo को एक बार यूज़ कीजिए। ये तो एंटी हेयर फॉल shampoo है ही, साथ ही साथ डैंड्रफ कंट्रोल करने में मदद करते हैं, साथ ही साथ आपके रूट्स को रखते हैं स्ट्रॉन्ग, आपके स्कैल्प को रखते हैं पूरा का पूरा क्लीन एंड फ्रेश, और आपके हेयर को बहुत अच्छे से माइल्डली क्लीन भी कर देते हैं। तो इतना सारा बेनिफिट अगर इतने कम पैसे में मिल रहे हैं, बस एक सौ बीस रुपीस में दो सौ एम एल shampoo, तो इसको एक बार ट्राई करना चाहिए। और इसका छोटा कंटेनर भी मार्केट में अवेलेबल है, तो मैं सजेस्ट करूंगी एक बार छोटा कंटेनर ट्राई करके देखिए। तो ये है मेरी आज की Kesh King anti hair fall shampoo का रिव्यू। अगर पसंद आए है तो लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। और आगे जाके इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर आप लोगों के मन में है तो कमेंट करके जरूर बताइए, मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई करती हूँ। आप लोगों के हर एक कमेंट मेरे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज के लिए इतना ही। Till then take care, bye bye.